नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का MY CHANNEL MY KNOWLEDGE पे और मेरा नाम है PintuBhardwaj। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। अगर आप एक pf के मेंबर है, यानी कि अगर आपके पास एक pf का अकाउंट है, तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं कुछ एम्प्लॉयर यानी कि कुछ कंपनीज के एक ऐसे मिस्टेक के बारे में बताने वाला हूँ, जिस मिस्टेक को अगर आपकी कंपनी कर देती है तो आपको आपके pf अकाउंट से रिलेटेड सभी सर्विसेज को ऑनलाइन यूज करने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस मिस्टेक के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों बहुत सी ऐसी कंपनियां हैं, बहुत से ऐसे एम्प्लॉयर हैं जो अपने digital signature certificate को EPFO में जमा नहीं करते हैं, जिसकी वजह से उनके एम्प्लॉय को ऑनलाइन pf सर्विसेज यूज करने में प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों इस चीज़ को समझने के लिए आप सबसे पहले ये जान लीजिए कि 2014 से पहले यूएन नहीं हुआ करते थे और उस टाइम हम जब भी अपने pf को अप्लाई करते थे तो हमें फिजिकल मोड का ही यूज़ करना पड़ता था, या अगर हम अपने pf को ट्रांसफ़र करने की रिक्वेस्ट भी डालते थे तो वो भी हमें फिजिकल मोड यानी कि ऑफलाइन ही अप्लाई करना पड़ता था। यानी कि pf अकाउंट से रिलेटेड कोई भी काम अगर हम करना चाहते थे तो हम पहले क्या करते थे, फिजिकल मोड यानी कि ऑफलाइन प्रोसेस ही यूज़ करते थे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आप अपना PF full and final withdraw करना चाहते हैं तो आपको पहले फॉर्म नंबर 19 और 10 सी फिल करना पड़ता था, यानी कि फॉर्म नंबर 19 एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर शेयर के लिए फिल करना पड़ता था और 10 सी फिल करना पड़ता था आपके पेंशन के अमाउंट को विड्रॉ करने के लिए। उसमें प्रोसेस ये था कि आपको एक फिजिकल फॉर्म भरना पड़ता था और उस फॉर्म पे सिग्नेचर होते थे और स्टैंप लगती थी आपकी कंपनी की, यानी कि आपकी जो कंपनी होती थी वो उस पर स्टैंप लगाती थी और सिग्नेचर करती थी। उसके बाद आप उसको अपने pf ऑफिस में जमा कराते थे, तब जाके आपका जो pf है वो सेटल्ड होता था। लेकिन 2014 के बाद यूएन आया और ये जो काम है वो डिजिटल ढंग से होने लग गया, यानी कि ऑनलाइन होने लग गया। लेकिन आपके एम्प्लॉयर के जो साइन होते थे, जो स्टैंप लगती थी, वो काम अभी भी कंटिन्यू चलता है, लेकिन इस चीज़ को अब डिजिटली कर दिया गया है। इसी को हम बोलते हैं Digital Signature। और जो भी एम्प्लॉयर अपने Digital Signature Certificate को अपने EPFO में जमा करता है तभी वो इस चीज़ के लिए एलिजिबल होता है कि वो आपके ऑनलाइन क्लेम पे Digital Signature कर सके। सपोज करिए कि अब मान लीजिए आप ऑनलाइन कोई भी क्लेम करना चाहते हैं, यानी कि आप मान लीजिए आप अपने pf को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो आप ट्रांसफ़र करने की जब रिक्वेस्ट डालेंगे तो वहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है कि आप प्रीवियस या प्रेजेंट किस एम्प्लॉयर के पास आप इस रिक्वेस्ट को डालना चाहते हैं। आप जिसको भी सेलेक्ट करेंगे उस एम्प्लॉयर के पास सबसे पहले वो अप्रूवल के लिए जाएगा। वो एम्प्लॉयर क्या करेगा, उसको डिजिटली सिग्नेचर द्वारा उसको अप्रूव करेगा। उसके बाद वो EPF ऑफिस में जाएगा अप्रूवल के लिए और वहां से जब अप्रूवल होएगी तभी आपका जो ट्रांसफर होता है क्लेम वो हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर किसी एम्प्लॉयर ने Digital Signature Certificate को EPF ऑफिस में जमा ही नहीं कराया है तो वो आपके द्वारा किए गए किसी भी तरह के क्लेम को डिजिटली साइन नहीं कर सकता है, जिससे आपके जो काम होते हैं वो रुक जाते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे लेके चलता हूं और वहां पे मैं आपको एक दो प्रॉब्लम्स दिखाता हूं। जो प्रॉब्लम हमें इसलिए आ रही है क्योंकि हमारे एम्प्लॉयर ने Digital signature certificate EPFO में जमा नहीं करवाया है। तो चलिए हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे चलते हैं। हेलो दोस्तों, तो ये देखिए मैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुका हूँ और अब मैं आपको एक दो ऐसी प्रॉब्लम्स दिखाऊंगा जो कि आपको तब आएगी जब आपके एम्प्लॉयर ने अपना digital signature certificate EPFO में जमा नहीं करवाया है। तो दोस्तों अगर आप मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे देखेंगे तो मैंने यहाँ पे यूनिफाइड मेंबर पोर्टल में एक यूएन नंबर के जरिए लॉगिन किया हुआ है। एक प्रॉब्लम तो हमें तब देखने को मिलती है जब हम अपने pf को ट्रांसफर करते हैं। तो आप सभी को पता ही है कि pf को ट्रांसफर करने के लिए आप यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज वाले टैब पे जाते हैं। फिर आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है one member one EPF account transfer request का। आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं। फिर आप यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज ट्रांसफर रिक्वेस्ट वाले पेज पे आ जाते हैं, जहाँ पे आपको आपकी कुछ पर्सनल डिटेल यहाँ पे आपको नजर आ जाती है और साथ के साथ आपके प्रेजेंट pf अकाउंट की जो डिटेल होती है वो भी आपको यहाँ पे नजर आ जाती है। उसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना पड़ता है। फिर आप यहाँ पे स्टेप नंबर वन पे आ जाते हैं, जहां से आप रिक्वेस्ट डाल सकते हैं अपने pf को ट्रांसफर करने के लिए। सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना पड़ता है उस एम्प्लॉयर को जिस एम्प्लॉयर को आप रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, यानी कि जिस एम्प्लॉयर के आपके digital signature चाहिए होते हैं। तो सपोज करिए कि मैं यहाँ पे previous employer के थ्रू ही मैं अपना digital signature करवाना चाहता हूँ और इन्हीं के थ्रू मैं अपना जो क्लेम है कराना चाहता हूँ, यानी कि pf transfer करने की जो रिक्वेस्ट है वो यही अप्रूव करेंगे। मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद ठीक नीचे आपको यहाँ पे मेंबर आईडी या यूएन नंबर एंटर करने का ऑप्शन आ जाता है, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पे आपका जो यूएन नंबर है ऑटोमेटिकली यहाँ पे एंटर आपको नजर आ जाएगा। उसके बाद आप सिंपली यहाँ पे गेट डिटेल पे क्लिक कर देंगे। गेट डिटेल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा एस्टेब्लिशमेंट सेलेक्ट करने का, जिसमें से आप उस कंपनी को सिलेक्ट कर सकते हैं जिस कंपनी का pf अमाउंट आप अपने प्रेजेंट वाले pf अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे सिलेक्ट करते ही मुझे यहाँ पे एक एरर शो कर रहा है कि यहाँ पे लिखा हुआ है previous employer does not have authorised digital signature, hence claim can not be proceed. इसका सिंपल सा कहना यह है कि आपने जो previous employer को सेलेक्ट किया है उसके पास authorized digital signature नहीं है, जिसके कारण आप अपने क्लेम को प्रोसीड नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी आपने जो एरर देखा वो सिर्फ आपको इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि आपके previous employer ने अभी तक अपना digital signature certificate EPFO में जमा नहीं करवाया है। लेकिन दोस्तों अगर आपको यहाँ पे ट्रांसफ़र करने में प्रॉब्लम आ रही है तो इसका एक सिंपल सा solution ये है कि आप यहाँ पे previous employer को सिलेक्ट ना करके आप यहाँ पे अपने प्रेजेंट वाले एम्प्लॉयर को सिलेक्ट कर ले। मैं आपको एक बार सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे प्रेजेंट एम्प्लॉयर सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट में से यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ उस कंपनी को जिसका pf मैं ट्रांसफर करना चाहता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, अब मेरा जो digital signature वाला जो एरर था वो अब नहीं आया है क्योंकि मेरे प्रेजेंट एम्प्लॉयर ने अपना digital signature certificate EPFO में जमा करवाया हुआ है। लेकिन दोस्तों ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको दोनों एम्प्लॉयर सेलेक्ट करने के बाद सेम एरर आ रहा है, यानी कि आपके प्रीवियस और प्रेजेंट वाले एम्प्लॉयर दोनों ने ही जब digital signature certificate को EPFO में जमा नहीं कराया तो आपको दोनों जगह ही एरर देखने को मिल सकता है। ऐसे में क्या आप कर सकते हैं ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगा।
उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूं ताकि आपको ज़्यादा क्लियर हो सके। उसके लिए मैं केवाईसी वाले सेक्शन में जाता हूं। केवाईसी वाले सेक्शन में जाने के लिए आप यहां पे मैनेज वाले टैब पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे केवाईसी का एक ऑप्शन नजर आएगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। आपके सामने यहाँ पे केवाईसी वाला जो पेज है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जहाँ पे सबसे पहले ही आपको ऑप्शन आ जाएगा ऐड केवाईसी का, जहाँ से आप अपने इन चार डॉक्यूमेंट्स को ऐड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब आप इसको ऐड कर देते हैं तो ये तब तक अप्रूव नहीं किया जाता है जब तक आपका एम्प्लॉयर उसको डिजिटली सिग्नेचर द्वारा अप्रूव नहीं करता है। चलिए मैं अब आपको इसका प्रूफ दिखाता हूं। तो दोस्तों अगर केवाईसी वाले सेक्शन में ही अगर मैं बॉटम में आ जाता हूं, यानी कि स्क्रॉल डाउन कर लेता हूं, तो यहां पे आपको एक ऑप्शन नजर आएगा, एक कॉलम नजर आएगा केवाईसी हिस्ट्री का। यहां पे अगर आप देखेंगे तो यहां पे डॉक्यूमेंट टाइप में यहां पे तीन डॉक्यूमेंट्स यहां पे ऐड किए गए हैं और तीनों डॉक्यूमेंट्स में अगर आप स्टेटस में देखेंगे तो ये अप्रूव शो कर रहा है। और दोस्तों ये अप्रूव कैसे किया गया है, उसके लिए साइन किया गया है आपके एम्प्लॉयर द्वारा और साइन का जो टाइप है वो है dsc, यानी कि digital signature certificate द्वारा इसको अप्रूव किया गया है। लेकिन ऐसे में क्या होगा जब आपके एम्प्लॉयर के पास dsc सर्टिफिकेट नहीं है, यानी कि उसने अभी तक सबमिट नहीं कराया है, तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में आपका एम्प्लॉयर इसको अप्रूव ही नहीं कर पाएगा पाएगा। तो ऐसे में आपने कई बार देखा होगा कि आप जब अपने केवाईसी को ऐड करते हैं तो कई कई महीनों तक आपकी जो केवाईसी है वो पेंडिंग में पड़ी रहती है। उसका यही रीज़न है, ऐसा हो सकता है कि आपका एम्प्लॉयर जो है उसने अभी तक digital signature certificate EPFO में जमा नहीं करवाया होगा, जिसके कारण वो चाह के भी आपकी केवाईसी को अप्रूव नहीं कर सकता है। हेलो दोस्तों, तो अभी मैंने आपको सिर्फ दो प्रॉब्लम दिखाई, लेकिन मैं आपको बिल्कुल क्लियर कह देना चाहता हूं कि अगर आपके एम्प्लॉयर ने अभी तक digital signature certificate को EPFO में जमा नहीं करवाया है तो आप अपने pf अकाउंट से रिलेटेड ऑनलाइन कोई भी सर्विस यूज नहीं कर पाएंगे। यहां तक कि अगर आप अपने pf को विड्रॉ करने के लिए फुल एंड फाइनल करना चाहते हैं या एडवांस करना चाहते हैं, उसके लिए भी अगर रिक्वेस्ट डालते हैं ऑनलाइन तो वो भी आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा और रिजेक्शन रीजन में ये लिख दिया जाएगा कि आपके एम्प्लॉयर ने अभी तक digital signature certificate जमा नहीं करवाए हैं। ऐसा केस आपने कई बार देखा भी होगा, जबकि हम सब कुछ सही करते हैं, यानी कि हमारी तरफ से कोई भी गलती नहीं होती है, तब भी हमारे क्लेम को रिजेक्ट कर दिया जाता है ये बोल के कि हमारे एम्प्लॉयर ने अभी तक digital signature certificate को जमा नहीं करवाया है। लेकिन दोस्तों अब बात आती है कि अगर हमारे सामने ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो हमें क्या करना चाहिए। तो दोस्तों असल में बात यह है कि जब भी आपका एम्प्लॉयर digital signature certificate को EPF ऑफिस में जमा कराता है तो उसकी एक वैलिडिटी होती है। उस वैलिडिटी के एक्सपायर होने के बाद आपको इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो ऐसे में आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं जब तक आपका एम्प्लॉयर फिर से digital signature certificate को EPF ऑफिस में जमा ना करा दे। लेकिन अगर आपको जल्दी है, आप वेट नहीं करना चाहते हैं, तो आप ऑफलाइन मोड यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप फिजिकल मोड यूज़ कर सकते हैं जिसमें आप अपने एम्प्लॉयर के साइन और स्टैंप करवाएंगे फिजिकल फॉर्म पे और उसको आप अपने pf ऑफिस में जमा करवा देंगे तो आपका जो काम है वो हो जाएगा। तो दोस्तों इस विडिओ में इतना ही था और उम्मीद करता हूं कि आज की इस विडिओ में जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी वो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर ले ताकि इसी तरह की यूजफुल वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।